वेल्कम फ्रेंड्स मैं पूर समीर शांसरी आप देख रहे हैं जो तिस से लोड़ी कुछ स्पेशल बात है तो आज कर लेते हैं बात कुंडली में बनने वाले सुनफा योग की सुनफा योग कैसे बनता है क्या इसका प्रभाव है और किस तरह से इसको देखना चाहिए तो बात कर लेते हैं इस पर बिफोर स्टाइडिक वीडियो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल और डॉंट फर्गेट अपैस बेल आइकन तो कर लेते हैं सुनफा योग बन पात तो मेरे फ्रेंड्स जाल लेते हैं सुनफा योग कैसे बनता है और इसका क्या क्या प्रभाव होता है क्या क्या चीजे हमें प्राप्तों होती है क्या निर्शान होता है क्या फाइदा होता है कितने प्रकार सी ये बनता ऐसके बारे में चाहते हैं तो मित्रम सुनफा योग बनता है चंद्रमा से चंद्रमा हमारे कुंडली में किसी भी घर में बैठा हुआ हो वहां से, next house यहीं कि चंद्रमा से जो अगला गर पड़ता है उस घर में यदि कोई भी ग्रह बैठा हो, सूरी बैठे हो, मंगल बैठे हो, बुद्ध, बैस्पते, शुक्रशनी, राभू के, कोई भी ग्रह जब अगले हाउस में बैठता है, तो इस योग को कहते हैं सुन्फा योग, और इस सुन्फा योग का बहुत अच्छा पर होता है, लेकिन इसके साथ क्लियर कई जोग्सियों का और भी घरंतों का मानना है कि यदि चंद्रमा से अगले घर में सूर्य हो, दोसे घर में, तो यहाँ पर सुन्फा योग नहीं बनता. यानि ही इसमें चंद्रमा के साथ अगले गर्में सूर को अववाइड किया जाता है और या फिर सूर के साथ कोई और गरावन साथ में तो सुनफायों बनता है अन्यता केवल सूर यही नेक्स आउस में हो चंद्रमा की तो यहाँ पर योग भंग हो जाता है और इसका फल प्राप्त नहीं होता है लेकिन मेरी जानकर की अनुसार चंद्रमा से नेक्स हाउस में कोई भी गराव हो कोई शुर हो, कुरूर गराव हो, सो मिगराव हो तो सुनफायों बनता है शवरत की कमिट नहीं होती है और तीसरी चीज़ जो है वो है नेम नाम यानि की नाम की परस्थी, नेम, फेल शवरत तो यह तीनों चीज़े हैं यह life में ऐसे वैप्ति को प्राप्थ को होती है और जो है इन तीनों से जो है उसकी लाइफ बहुत सुन्दर बने रहती है सुन्फायोग का ये फाइदा है और ये था सुन्फायोग जिसके प्रभाव से जीवन में धन, संपत्ति और साथ में नेम फेब जो बहुत चरुणी है और हर विक्ति ये चाहता है कि धन कमाने के बात में वो ये चाहता है कि मेरा नाम होग इसलिए पुस्थन को अपने नेम को बढ़ाने में, प्रसुदी पाने में एश्वर बढ़ाने में लगा देता है तो ये था सुन्फायोग प्रोर मोर डेटेल्स ये था सुन्फायोग आप में वाट्सप नेमर और SMS में 9205574511 तो मिलते हैं किसी next point पर